दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। IRCTC पे आज हम चर्चा करने वाले हैं। किन बिंदुओं पे नज़र रखेंगे, क्वार्टर के नंबर देखेंगे, जो लोग ऊपर के लेवल पे फंसे हैं उनके लिए मेरी क्या राय है, बाकी जो लोग इसमें नई एंट्री लेना चाहते हैं उनके लिए मेरी क्या राय है, और भी जानेंगे किस प्रकार की उठापटक अभी हाल ही के दिनों में हुई। और मैं आपको डिस्क्लेमर के तौर पे बता दूं कि पिछले कई महीनों से अगर देखें तो कुछ साल पहले से इस कंपनी में, इस शेयर में मैं SIP कर रहा हूं और लोगों को भी यही अपने वीडियो के माध्यम से कहता हूं कि ऐसी मोनोपोली वाली कंपनी को कभी एक साथ ना खरीदें, बल्कि प्रतिमाह कुछ ना कुछ लेते रहें तो आपको कभी भी लॉस नहीं होगा बजाय मुनाफा के। फिलहाल सबसे पहले हम रिजल्ट्स देखेंगे, उसके बाद हम बाकी की चर्चा करेंगे। क्वार्टर के रिजल्ट्स हम देख रहे हैं तो यहाँ पे क्वार्टरली पहले हम पिछले वर्ष के क्वार्टर से कंपैरिजन करेंगे, फिर पिछले क्वार्टर से कंपैरिजन करेंगे। तो यहाँ पे देखिए सितंबर 2020 में जो सेल्स थी इनकी टोटल 89 करोड़ की, उससे बढ़ के आया 405 करोड़ की इस क्वार्टर में, इस वर्ष के क्वार्टर में। और यदि हम देखें पिछले क्वार्टर में तो जून 21 के क्वार्टर में थी इसकी सेल्स 243 करोड़ की, जो कि करीब करीब देखा जाए तो डबल से थोड़ा कम 405 करोड़ की बढ़ के आई है। बेहतरीन आई है, उम्मीदों पे जो बाजार उम्मीद कर रहा था उस पर खरा उतरा है। इसी प्रकार से सब कुछ स्किप कर दें हम, ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन वगैरह जो कि शानदार है। नीचे आ जाते हैं नेट प्रॉफिट में, शुद्ध मुनाफा में आते हैं तो पिछले वर्ष के क्वार्टर में था सितंबर 20 में 33 करोड़ का, जो कि बढ़ के हो गया है 160 करोड़ के आसपास इस वर्ष के क्वार्टर में। जबकि पिछले क्वार्टर यानी क्वार्टर 1 में था 83 करोड़ का, 83 का, जो कि बढ़ के हो चुका है 159 यानी 160 करोड़ के आसपास। तो बेहतरीन जो है रिजल्ट्स आए हैं। और ये तो अभी कुछ नहीं है, क्योंकि अगर आप देखेंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो बेहतरीन परफॉर्मेंस रही है ऑनलाइन टिकटिंग की रही है। लेकिन अगर आप गौर फरमाएंगे कि तो अभी ई कैटरिंग का जो व्यवसाय है पूरी तरह से शुरू नहीं हुआ है, क्योंकि गवर्नमेंट ने अभी मना कर रखा है। लेकिन जिस दिन इससे भी आमद होने लगेगी उसके बाद देखिएगा कंपनी की परफॉर्मेंस। अब जो इस समय वर्तमान प्राइस चल रहा है 850 रुपये का, रिजल्ट्स आपने देख लिए। तो रिजल्ट्स में क्या हुआ कि जो वर्तमान स्टॉक प्राइस चल रहा है, जो अर्निंग पर शेयर निकल के आ रहा है 5 रुपये 31 पैसे, और जो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो निकल के आ रहा है 161 का। जबकि आप देखेंगे स्प्लिट के पहले जब बहुत तेज़ी इसमें देखी गई थी, करीब अभी तो 5 टाइम्स स्प्लिट हो चुका है, आपके शेयर्स की बढ़ोतरी 5 गुना हो चुकी है, तो 10 से 2 की फेस वैल्यू पे आ गया है और वर्तमान जो फेस वैल्यू है 2 की है। और उस हिसाब से अगर आप देखेंगे जब 6000 पार कर गया था तो इसकी market कैप थी 1 लाख करोड़ के आसपास, लेकिन वर्तमान समय जो गिरावट हुई है 68,000 करोड़ के आसपास इसकी market कैप है और हमने जब से वीडियो बनाना शुरू किया है तब से 10,000 करोड़ से नीचे की market कैप हुआ करती थी। अब सोचिए कि जिन्होंने एक साल पहले इसमें निवेश किया होगा उनको अगर तकनीकी रूप से देखते हैं तो 226% के रिटर्न है आज की डेट में। 6 महीने पहले जिन्होंने निवेश किया उनको भी 146% के रिटर्न्स हैं। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो फंस गए हैं। जब इसमें भयानक तेज़ी आई थी, भयानक शोर शराबा हुआ था और 6000 से ऊपर के लेवल पर जिन्होंने जो फंस गए हैं उनके लिए मैं यही कहूँगा कि देखिए, कंपनी में कोई बुराई नहीं है। अगर आप लंबे समय के निवेशक हैं तो बने रहिए और अगर गिरावट होती है तो आप देखिए ऐसी कंपनियों में क्या होता है कि आप एवरेज आउट भी कर सकते हैं, क्योंकि बढ़िया नंबर्स आने वाले हैं, बढ़िया बिजनेस है। प्रमोटर कोई ऐसा कोई आदमी तो है नहीं कि जो है किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम हो सकती है। हाँ, गवर्नमेंट प्रमोटर है, कभी कभी उल जुलूल हरकतें कर देती है, जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में चर्चा की थी। तो इस तरीके से ये चीज़ें चलती रहती हैं, तो इन पे आप ध्यान मत दीजिए। इस कंपनी का व्यवसाय समझिए कि ये जो कंपनी है कभी भी ट्रेन बंद नहीं होंगी, लोग ट्रेवल करना चालू रखेंगे, लोग ऑनलाइन टिकटिंग कराएंगे ही कराएंगे, फ्लाइट की ticketing, hospitality, hotels booking, travel करना, टूरिज्म करना, तीर्थ यात्रा पे जाना, ये सारा कुछ इस कंपनी के माध्यम से होता रहेगा और बढ़िया आपको रिटर्न मिलता रहेगा। तो रिजल्ट्स आपने देखे, बस यही कहूँगा कि चाहे धूप हो चाहे छाँव हो, चल सतत अग्निपथ अग्निपथ। ऐसी कंपनियों में SIP mode पे ही खरीदते रहें। SIP in the sense systematic investment plan के तहत आप ये कह सकते हैं कि आप प्रतिमाह कुछ न कुछ शेयर्स उठाते रहें अपनी क्षमता के अनुसार प्रत्येक गिरावट में। अब ऊपर के लेवल पे चूंकि बढ़िया रिजल्ट्स आए हैं, लेकिन अभी भी तेज़ी इसमें नहीं देखी जा रही है क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग के लिए बहुत सारे निवेशक तैयार हैं। तो इस पे भी नज़र बनाए रखें कि अगर और भी गिरावट होती है तो आप क्षमता अनुसार थोड़े थोड़े करके शेयर्स लेते जाएं, क्योंकि अभी पूरी तरीके से इस कंपनी का कारोबार शुरू नहीं हुआ है। कैटरिंग की सुविधा अभी उस हिसाब से नहीं है, फुल्ली नहीं है। अब लोग और ट्रेवल करना शुरू कर रहे हैं, लोग ऑनलाइन टिकटिंग और बुक कराना शुरू करेंगे, जिस प्रकार से अभी कोविड की सिचुएशन कम है। हाँ, बढ़ने लगे या बहुत ज़्यादा पिछले वर्ष की तरह हो जाए तो फिर से भाई देखो वो तो बिजनेस पे कोविड की वजह से प्रभावित पड़ सकता है। तो देखिए, कोविड अगर बढ़ेगा तो ऑब्वियस सी बात है कि लोग ट्रेवल करना कम करेंगे, तो इस कंपनी में प्रभाव पड़ सकता है। फिर भी नज़र बनाए रखें, समय समय पर मैं अपडेट करता रहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।